Hello Friends, Welcome to our channel Your New Direction साथियों आज वेकेंसी आई है बैंक में बैंक की इस वेकेंसी के बारे में आज की इस वीडियो में मैं अपडेट लेकर आया हूँ आपके लिए असिस्टेंट मैनेजर के पदों के लिए वेकेंसी आई है और आउनलाइन आवेदन इसके सुरू हो चुके है और अधिक बेसिक इनफॉर्मेशन क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इसका ओफिसियल नोटिफिकेशन क्या है किस बैंक में आई है सारी डेटेल आज की इस वीडियो में हम क्लेर करेंगे वीडियो सुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और अपना प्यार दिखाएज वीडियो पर और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले ताकि इसी तरह के अच्छे और लेटेस्ट वीडियो के नोडिफिकेशन आपको मिल सकें सबसे पहले हम आ गए हैं चैनल की ओफिशल वेबसाइट www.yournewdirection1.com पर यहां पर आपको हर लेटेस्ट एड्मिट का लेटेस्ट आंसर की रिजल्ट सभी चीज़ें सबसे पहले प्रोवाइट कराई जाती है तो आप इस साइट पर विजिट किया करें और यहां से सारी अपडेट लेते रा करें आज जो बैंक की वेकेंसी के बारे में मैं अपडेट लेकर आ रहा हूँ शातियों वो वेकेंसी आई रही है IDBI Bank Assistant Manager Online Form 2019 के लिए वेकेंसी आ रही है Assistant Manager की वेकेंसी आ रही है IDBI Bank से आ रही है शातियों यह भरती और इसका आप advertisement यानि की notification नमबर भी यहां से आप चेक पाएंगे तो post का नाम है Assistant Manager 600 post हैं और इनको category wise divide भी किया गया है General को 273 post दी गई है OVC को 161 और EWS को 30 post यहां पर रखी गई है SC को 90, ST को 45 post दी गई है साथियों आवेदन यहां पर online होने वाला है और offline या किसी माध्यम से आपका आवेदन यहां पर नहीं सुईकार किया जाएगा Job की location All India कहीं के भी अभ्यारतियों आवेदन कर पाएंगे Male female कोई भी हो सभी लोग आवेदन कर पाएंगे Important date साथियों notification 22 जून को out हुआ है और आवेदन 23 जून से सुरू हो चुके है यानि कि 23 जून से यानि कि कल से आवेदन सुरू हो गए है और 3 जुलाइस की last date है आवेदन करने की बहुत ही कम समय फटा-फट notification को पूरा देखें और फटा-फट आवेदन कर ले आवेदन करने के लिए भी वीडियो बना दिया गया है किस वरकार से आवेदन करना है वो एक बार आप चैनल पर जाकर विजित करें और वीडियो कनीटेट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक रहेगा वहां से भी देखें लाफ डेट पेमेंट की 3 जुलाई रखी गई है शाथियों और एक्जाम की डेट साथ यानि की 21 जुलाई को यानि की 15 से 20 दिन भी नहीं होंगे आपके पास और इसका एक्जाम भी हो जाएगा तो बहुत ही फटा-फट यहाँ पर जॉब मिल सकती है आपको शाथियों लेकिन इसके लिए आपको देनी होगी पेमेंट अगर आप जेनरल या OBC कैटेगरी से हैं तो आपको सासु रुपए पेमेंट है आपकर करनी होगी स्ट प्याच है तो एक सो पचास रुपए आपको पेमेंट करनी रहेगी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग, IMPS, कैस कार्ड, वालेट, मोवाइल, इचालान किसी भी माध्धम से आप पेमेंट कर पाएंगे शारी सुबधाय दी गई है इसके लिए आपको अब साथी उसमें आपको क्वालिफिकेशन क्या चाहिए तो केवल आपको बैचलर डिगरी होना चाहिए चाहिए बीए, बीए, सी, बी, कॉम, बी, सी, ए कुछ भी हों आप केवल बैचलर डिगरी होनी चाहिए आपकी और आप आवेदन कर पाएंगे पहुत ही आशानी से minimum age आपकी 21 वर्स और maximum 28 वर्स उम्र सीमा होनी चाहिए इसमें आपको छूड़ भी मिलेगी SCST और OBC को नियम के अनुसार जो मिलती है उम्र सीमा आपकी count की जाएगी 162419 से ठीक है उसके बाद जो selection इसमें होगा आपका वो return plus interview से आपका selection होगा return exam होगा और selection इंटर्डू से होगा full notification में भी details आप इसकी देख पाएंगे अब शातियों यहाँ पर आवेधन करने के लिए आप यहाँ पर apply online पर click here लिखा है यहाँ से click करिए और online आवेधन कर पाएंगे click here यहाँ से करिए तो download notification भी आप download कर पाएंगे पूरा notification पढ़िएगा तभी आवेधन करिएगा official website पर भी जा सकते हैं सरकारी result की और सारी भरतिया हैं वहाँ पर भी आप देख सकते हैं और इस ते related वीडियो भी आप चेक कर सकते तो मुझे उम्मीद है कि इस vacancy की जो भी basic information थी मैंने इस वीडियो में लगबग आपको सभी चीज़े बता दिये इससे आपको यह clear होगा कि आप आवेधन करेंगे या नहीं करेंगे अभी अगर आपको भी समश्या हो तो आप वीडियो के नीचे comment box में comment करिएगा आपको reply reply दे दिया जाएगा इस website का लिंक आपको वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा website पर वीजिट करके आप आराम से साई details को पढ़ भी पाएंगे तो वीडियो पसंद आया हों तो लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पूरण चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन दबा लीजिए ताकि इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हमेशा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक शावी शाथियों को चाहें